तो दोस्तों आज है सेवेंथ मई 2024, बाजार में आज फिर से हमें गिरावट देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया 22,302 पॉइंट पे करीब 0.62% गिरावट के साथ। अब सवाल ये उठता कि कल क्या होगा 8 तारीख को। एक तो देखिए बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है, दूसरा डोमेस्टिक मार्केट की सेंटिमेंट जो है बिल्कुल ही सही नहीं है। ऐसे में बाजार किस तरह मूव करेगा जानेंगे इस वीडियो में। साथ में share market से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट आपके साथ मैं शेयर करूंगा, साथ में ग्लोबल मार्केट का हालचाल, एफ एस का डेटा और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कल मार्केट प्रेडिक्शन। तो रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी को प्लीज वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना और खास करके इस वीडियो की आखिरी जो 3 मिनट जिस पे हम मार्केट को एनालाइज करेंगे, जानने की समझने की कोशिश करेंगे कि कल बाजार किस तरह मूव कर सकते हैं, उसको तो कतई मिस मत करना। ओके, तो सबसे पहले चलिए देख लेते हैं मार्केट एनालिस्ट द्वारा क्या स्टेटमेंट दिया कि कल 8 तारीख को बाजार किस तरफ मूव कर सकता है। तो दोस्तों इस टॉपिक को कवर किया एचडीएफसी सिक्योरिटीज द्वारा एक एनालिस्ट ने। इनके अकॉर्डिंग आज यानी 7 तारीख को निफ्टी 50 जिस लेवल के ऊपर क्लोजिंग दिया वहां से देखिए थोड़ा सा वीकनेसेस दिख रहा है, मतलब थोड़ा कमजोरी हो सकता है। इन केस अगर नीचे गिरावट हुआ तो सबसे पहला जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन मेंशन किया नीचे की तरफ, एक तो देखिए 22,100 से लेके 22,000 और ऊपर की तरफ अगर इमीडिएटली बाउंस बैक किया, मतलब ट्रेंड रिवर्सल हुआ, तो लगभग 22,400 के आसपास एक अच्छा रेजिस्टेंस भी है। ठीक है, बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है कि कल बाजार किस तरह मूव कर सकता है? ध्यान में रखना कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी भी है, तो जो भी आपको लगता है कमेंट करके बताइए। ओके, नेक्स्ट दोस्तों सेम टॉपिक को ही कवर किया मनी कंट्रोल के वेबसाइट में दूसरे एक और एनालिस्ट ने अपने एक पॉइंट ऑफ व्यू रखा, technical view. Further weaknesses in Nifty toward 22,150 can be seen. तो इनके अकॉर्डिंग अगर फिर से वीकनेसेस हुआ, मतलब कमजोरी हुआ मार्केट में, उस केस में 22,150 ये एक बहुत ही क्रूशियल लेवल रहेगा। साथ में देखिए नीचे की तरफ जो सपोर्ट मेंशन किया 22,000, यहाँ पे मतलब ये लेवल अगर ब्रेक हो गया, ऊपर की तरफ जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है इमीडिएटली 22,400 से लेकर 22,500। उसके बाद दोस्तों जैसे कि वीडियो की थंबनेल पे मैं मेंशन किया कि सेबी ने रिजेक्ट कर दिया एक प्रपोजल को। कौन सा प्रपोजल पहले आप देख लीजिए, SEBI reject NSE proposal to extend trading hours as brokers protest. तो दोस्तों आज से लगभग कुछ महीने पहले हमने देखा था, कुछ ऐसे न्यूज़ चर्चे में था कि शायद एक्सचेंज द्वारा जो आज की डेट पे मार्केट की ट्रेडिंग सेशन है, मतलब जैसे कि आपको मालूम होगा सुबह में नौ साढ़े नौ बजे पे ओपन हो जाता है और शाम के वक्त साढ़े तीन बजे पे क्लोजिंग हो जाता है, उसको एक्सटेंड भी किया जा सकता है अगर सेबी ने अप्रूवल दे दिया तो। अगर एक्सटेंड होता तो लगभग 5 बजे तक एक्सटेंड हो जाता। अब ये जैसे ही न्यूज़ चर्चे में आया, बहुत सारे ब्रोकरेज की तरफ से इसके ऊपर प्रोटेस्ट देखने को मिला और जिसको देखते हुए या दिमाग में रखते हुए सेबी ने ये जो प्रपोजल एनएसई की तरफ से यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की तरफ से किया था उसको कंप्लीटली खारिज कर दिया, कंप्लीटली रिजेक्ट कर दिया। और मेरे अकॉर्डिंग देखिए जो भी है वो सही है, अगर जिनको खरीदारी करना है वो साढ़े तीन बजे के पहले ही कर लेगा, डेढ़ घंटे में क्या उखाड़ लेगा, है कि नहीं? आप लॉजिकली सोचिए ना, सुबह से बाजार ओपन है, साढ़े तीन बजे तक क्लोजिंग है, तो जिनको खरीदारी करना है, जिनको एफ एन खरीदारी करना है या जो भी कुछ करना है वो उसी आवर्स में कर लेगा, डेढ़ घंटा एक्स्ट्रा करके क्या फ़ायदा होगा, है ना। तो आई थिंक ये एकदम सही डिसीजन है सेबी द्वारा। ओके, तो नेक्स्ट दोस्तों देखिए अलग-अलग लोगों की अलग-अलग फैंटेसी होता है, अलग-अलग स्टेटमेंट आता है। तो देखिए यहाँ पे कुछ अलग ही चीज़ चल रहा है बाजार में। अब देखिए ऐसे ही बाजार इतना कमज़ोर है, इतना वीकनेसेस हमें देखने को मिला, ऊपर से ये सारे सो कॉल्ड एनालिस्ट होता है ना, इनके द्वारा अलग-अलग स्टेटमेंट दे रहे थे। जैसे कि एक एनालिस्ट है जिनका नाम है शंकर शर्मा, इनके द्वारा शर्मा जी ने कुछ ऐसा स्टेटमेंट दिया कि some stocks will fall ninety percent in next bear market. तो इनके अकॉर्डिंग अगर कुछ मार्केट में, बियर मार्केट में मतलब अगर बाजार में करेक्शन हुआ, कुछ शेयर जो है नाइन्टी परसेंट तक गिरेगा। अब कुछ एनालिस्ट ने दोस्तों कुछ इस टाइप का भी स्टेटमेंट दिया कि निफ्टी प्रेडिक्शन, ये देखिए सारे आज का अपडेट है, चार हज़ार point correction after Lok Sabha election. यहाँ पे एक्चुअली कुछ एनालिस्ट द्वारा, एक्सपर्ट द्वारा, सो कॉल्ड एक्सपर्ट मेंशन किया कि लोकसभा इलेक्शन के बाद जो है मार्केट चार हज़ार पॉइंट गिरेगा। मतलब अलग ही ये लेवल, मतलब अलग, अलग ही इन लोगों का वर्ल्ड कप चल रहा है मार्केट में, है ना। चार हज़ार लेवल की करेक्शन, आप सोचिए निफ्टी फिफ्टी सपोज मान लेंगे तेईस हज़ार तक पहुंच गया, वहां से चार हज़ार पॉइंट की करेक्शन भी मतलब कितना उन्नीस हज़ार तक इनके अकॉर्डिंग जा सकता है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि लॉजिकली पॉसिबल है या नहीं है, जो भी आपको लगता है कमेंट करके बताइए। ओके तो दोस्तों जैसे कि आपको मालूम होगा आज से लगभग दो दिन पहले भी आपके साथ मैं शेयर किया था, हिंदुस्तान जिंक आज एक्चुअली डिविडेंड देने वाला था और फाइनली अनाउंसमेंट भी कर चुका है। तो जैसे कि आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर जो हेडलाइन है, इंटरिम डिविडेंड यहाँ पे डिक्लेयर किया दस रुपये पर शेयर का, जिसका रिकॉर्ड डेट कंपनी फिक्स्ड किया पंद्रह तारीख को। यानी आपको अगर ये डिविडेंड पाना है तो उसके लिए आपको फोर्टीन ऑफ मई या तो उसके पहले खरीदारी करना पड़ेगा, तभी जाके आप एलिजिबल शेयर होल्डर बनेंगे ये दस रुपये इंटरिम डिविडेंड पाने के लिए। बाकी देखिए कंपनी अच्छी, मतलब डिविडेंड बेस्ड कंपनी है, इसी पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बोल रहा हूँ, आप चाहे तो जा सकते हो, ठीक है। तो मतलब वेदांता की बात करें या हिंदुस्तान जिंक की बात करें, कुछ मिले ना मिले आपको एक अच्छा खासा डिविडेंड तो मिल ही जाएगा, इसी पॉइंट ऑफ व्यू से जाइए। अदरवाइज देखिए रिटर्न्स पाने के लिए इससे बहुत अच्छा ऑप्शन आपको मार्केट में मिल जाएगा। ओके, अब बात करेंगे दोस्तों ग्लोबल मार्केट में क्या हालचाल चल रही है, फटाफट देख लेते हैं। तो एक बार मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ पेज को। डॉ जोन्स फिलहाल देखिए काफ़ी वॉलेटाइल हमें देखने को मिला, जैसे कि वीडियो की थंबनेल पे मैं मेंशन किया कि यूएस मार्केट में सुपर ड्रामा एक्चुअली बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल। सुबह में आप देखिए ओपन हुआ यहाँ पे, फिर एकदम सुपर पहुँच गया, फिर एकदम से करेक्शन, अभी देखिए थोड़ा सा रिकवरी, अभी देखिए एक बज के छः मिनट पे zero point one five percent ऊपर चल रहा है। सेम चीज़ हमें नैस्डैक के अंदर भी देखने को मिला। एक बार मैं रिफ्रेश करके आपको दिखाता हूँ। हाँ ये देखिए नैस्डैक की बात करें, सुबह में पॉजिटिव में ओपन, फिर नेगेटिव पहुंचा, फिर देखिए ऊपर पहुंचा, अभी देखिए हल्का सा करेक्शन, तो at the same time zero point one seven percent ऊपर पहुंच गया। अब देखिए इसके पीछे भी रीज़न है, इसके पीछे रीज़न मेनली आज ना केवल इंडिया के अंदर बल्कि यूएस के अंदर भी दोस्तों बड़े छोटे कंपनी बैंक्स के रिजल्ट आउट हो रहा है। उनमें से एक बहुत बड़े स्टॉक्स एंड कंपनी के नाम है वर्ल्ड डिज्नी, नाम तो आपने सुना होगा डिज्नी। तो डिज्नी की एक्चुअली रिजल्ट की वजह से शेयर जो है दस परसेंट क्रैश कर गया, दस परसेंट। जैसे कि आप देख सकते हो गैप डाउन ओपनिंग, उसके बाद सीधा सीधा नीचे की तरफ मूवमेंट, ठीक है। तो इसका भी इंपैक्ट हमें देखने को मिला। ऑब्वियसली देखिए जैसे कि आज की रेट पे अगर सपोज रिलायंस इंडस्ट्री की शेयर, एचडीएफसी बैंक की share, Kotak Mahindra bank, Axis bank की शेयर सपोज ऐसे गिर गया तो ऑब्वियसली पूरा इंडेक्स में इंपैक्ट आएगा कि नहीं आएगा, ठीक वैसे ही दोस्तों यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ओके, तो ये सब के बीच में ना कुछ अच्छी अपडेट भी है। अच्छी अपडेट ये है, जो 10 साल की बॉन्ड डील बीच में हमने देखा था बढ़ते बढ़ते ऑलमोस्ट 4.6 प्लस पहुंच गया था। वही अगर हम बात करें लास्ट दो तीन दिन में काफ़ी ड्रॉप हुआ, जैसे कि आप देख सकते हो अभी भी एक परसेंट नीचे आ चुका है, जो कि अपने आप में बहुत अच्छी अपडेट है, ठीक है। अब देखिए इसका पूरा इंपैक्ट अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा ना, जैसे कि आज भी अगर आप नोटिस करेंगे ओवरऑल बाजार की सेंटीमेंट तो नेगेटिव था, बट आईटी सेक्टर में दोस्तों आज पॉजिटिव में क्लोजिंग हुआ। खास करके बड़े आईटी कंपनी आप देख लीजिए, Infosys को, विप्रो को, टीसीएस को, टेक महिंद्रा को, है कि नहीं। ठीक वैसे ही दोस्तों अगर यूएस की 10 साल की बॉन्ड डील में अगर गिरावट हुआ ना, बहुत अच्छी बात रहेगा इंडियन आईटी सेक्टर के लिए, बहुत अच्छा रिकवरी आपको देखने को मिलेगा। ओके, ब्रेंट क्रूड की बात करें, थोड़ा सा ऊपर नीचे ऊपर नीचे देखने को मिला, कोई इशू नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हो अभी मैं बोल ही रहा था कि आईटी सेक्टर में इंपैक्ट आएगा पॉजिटिवली, तो विप्रो लिमिटेड एडीआर भी ऑलमोस्ट 0.46% ऊपर पहुंच चुका है। At the same time Infosys की एडीआर वर्जन भी करीब करीब एक परसेंट में, कुछ टाइम पहले एक परसेंट ऊपर भी था, अभी थोड़ा सा जस्ट नीचे हुआ। तो आई थिंक कि आज रात में भी अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा, कल सुबह दोस्तों इंडियन आईटी सेक्टर में भी एक अच्छा आपको गेनिंग के साथ क्लोजिंग देखने को मिल सकता है। बाकी देखिए एचडीएफसी बैंक लिमिटेड की शेयर की बात करें या आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड की जो शेयर एडीआर वर्जन पे काफ़ी नीचे आ चुका है, इसके पीछे भी देखिए रीज़न बहुत ही सिंपल है। आज बैंक निफ्टी में काफ़ी गिरावट हुआ और खास करके ये सारे जो इंडिविजुअल कंपनी की शेयर है इसमें भी गिरावट हुआ है कि नहीं। अब चलिए बात कर लेते हैं गिफ्ट निफ्टी का पोजीशन। फिलहाल ये जो अपडेट है आज रात की दस बज के छब्बीस मिनट की update, latest update. Gift Nifty का पोजीशन काफ़ी स्ट्रॉन्ग नजर आ रहा है, बाईस हज़ार चार सौ तीस पॉइंट पे फिलहाल ट्रेड कर रहा है गिफ्ट निफ्टी आज, जहाँ पे निफ्टी फिफ्टी क्लोजिंग दिया था वहाँ से करीब करीब एक सौ तीस पॉइंट ऊपर ही चल रहा है गिफ्ट निफ्टी। वेरी गुड। अब बात करेंगे दोस्तों एफ आई डैश का डेटा, और उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की <coughs> सॉरी इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। ओके, तो आज की रेट पे कोई डिफरेंट नहीं था, हर रोज़ की तरह एफ एस द्वारा सेलिंग देखने को मिला। ऑब्वियसली देखिए इतना हाई वॉलेटाइल बाजार रहेगा तो ऑब्वियसली एफ एस द्वारा आपको सेलिंग ही देखने को मिलेगा, ठीक है। और इसको काउंटर करते हुए डीएस ने अच्छा खासा परचेज भी किया। डीएस ने आज परचेज किया कितना, 2304 करोड़ की शेयर, नेट वैल्यू की मैं बात कर रहा हूँ, और एफ एस ने आज सेल किया तीन हज़ार छः सौ अड़सठ करोड़ की शेयर, ठीक है। बाकी देखिए अभी जो एकदम लेटेस्ट अपडेट निकल के आया कि दोस्तों इसराइल ना गाजा पट्टी के अंदर एक जगह है राफा नाम करके, राफा में कंप्लीटली अपना जो कंट्रोल बना चुका है, वहाँ पे इजरायली जो झंडा है वो भी गाड़ दिया। तो मतलब आप सोचिए अब धीरे धीरे गाजा भी मतलब कब्जे में आ जाएगा। बाकी बात करें आज Israeli top index T A thirty five में भी, जिसके चलते बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिला, करीब करीब one point four two percent ऊपर आके क्लोजिंग दिया। वेरी गुड। ओके, तो दोस्तों अब बात करेंगे कल मार्केट प्रेडिक्शन। चलिए मैं आपको सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न के ऊपर लेके चलता हूँ। निफ्टी फिफ्टी की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। अब जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसे ध्यान से सुनना। देखिए हर रोज़ मैं आपको बोलता हूँ कि डॉ जोन्स को देखिए, नैस्डैक को देखिए, उसकी फ्यूचर्स को देखिए, बट आज ऐसा नहीं बोलूँगा। अगर देखना भी है आपको सिर्फ आईटी सेक्टर के लिए देखना, बिकॉज आज की डेट में ना एक्चुअली जो सेंटिमेंट जो है ना वो प्रेजेंट सिचुएशन को बेस करके आपको समझना की ज़रूरत है, क्योंकि इसके पहले बात अलग था। आज की डेट में डोमेस्टिक कुछ माहौल के वजह से या बोल सकते हो इलेक्शन सामने रिजल्ट है, तो जिसके चलते जो भी हो रहा है वो डोमेस्टिक या इंटरनल इश्यूज हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है, उसकी वजह से हो रहा है, इंटरनल रीजन है। तो जिसके चलते ग्लोबल सेंटीमेंट अगर पॉजिटिव हो भी गया, जैसे लास्ट दो दिन से था, उसके बावजूद भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। हाँ, अगर फर्क पड़ेगा वो सिर्फ और सिर्फ आईटी सेक्टर में ही पड़ेगा। मेरे बात को ध्यान से सुनना। तो अगर आपने सुबह में देख भी लिया डाउ जोन्स की फ्यूचर, नैस्डैक की फ्यूचर, वो आईटी सेक्टर में इंपैक्ट आपको डाल सकता है। अदरवाइज देखिए नॉर्मल मार्केट, इंडियन मार्केट जैसे यहाँ पे न्यूज़ चल रहा है या जो भी हो रहा है उसके अकॉर्डिंग ही चलेगा। तो आपको सिर्फ एक इंडेक्स को फॉलो करना है, एक इंडेक्स, ओनली वन इंडेक्स, वह बैंक निफ्टी। बिकॉज बैंक निफ्टी में आज गिरावट बहुत हुआ, बहुत ज़्यादा गिरावट। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, आज निफ्टी फिफ्टी जितना ना नीचे आके क्लोजिंग दिया, बैंक निफ्टी उससे ज़्यादा नीचे आके क्लोजिंग दिया। और ऐसे में देखिए बैंक निफ्टी के लिए कल सबसे जो क्रूशियल लेवल, अब क्योंकि देखिए कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी भी है, तो कल दोस्तों जो फर्स्ट हाफ है, मेरे बात को ध्यान से सुनना, कल फर्स्ट हाफ में कौन सा फर्स्ट हाफ में अगर बैंक निफ्टी 48,000 को होल्ड कर गया, कौन सा लेवल 48,000, आज क्लोजिंग कहाँ पे दिया 48,275 पॉइंट्स पे, ठीक है। तो अगर कल 48,000 पे होल्ड कर गया दोस्तों, सेकेंड हाफ में एक अच्छा रिकवरी हो सकता है। और अगर बैंक निफ्टी में रिकवरी हो गया, मार्केट में भी रिकवरी आ जाएगा। अब देखिए आपके पोर्टफोलियो में रिकवरी होगा नहीं होगा वो डिपेंड करेगा दूसरे सेक्टर के ऊपर। क्यों? क्योंकि हो सकता है कि आपकी पोर्टफोलियो में PSU sector, mid cap, small cap, इसका वेटेज ज़्यादा है, तो जिसके चलते इसके अंदर भी रिकवरी होना पड़ेगा, है कि नहीं, तभी जाके आपका पोर्टफोलियो रिकवरी होगा, ठीक है। बाकी निफ्टी फिफ्टी के लिए इमीडिएटली जो कुछ इंपॉर्टेंट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है वो मैं आपको बता के रखना चाहता हूँ। नीचे की तरफ अगर इमीडिएटली गिरावट हुआ, सबसे पहला 22,250, इस लेवल के ऊपर अगर टिक गया तो बहुत अच्छी बात है, ऊपर की तरफ बाउंस बैक कर सकता है, अदरवाइज और भी नीचे जा सकता है अगर ये लेवल टूट गया तो। तो इमीडिएट सपोर्ट लेवल दोस्तों बाईस हज़ार दो सौ पचास पे है। ऊपर की तरफ बात करें जो इमीडिएट स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल बाईस हज़ार चार सौ नहीं, बाईस हज़ार साढ़े चार सौ पॉइंट पे है, बाईस हज़ार साढ़े चार सौ पॉइंट पे। आज भी हमने देखा था सुबह में बाईस हज़ार पाँच सौ, कल भी आपको मैं क्या कहा था कि ओपनिंग बहुत मैटर करेगा, और कल भी दोस्तों मैं बोलूँगा ओपनिंग बहुत मैटर करेगा। कल ओपनिंग कहाँ पे हो रहा है वो मैटर करेगा सबसे ज़्यादा, ठीक है। तो अगर बाईस हज़ार साढ़े चार सौ का ब्रेक सक्सेसफुली कर लिया तो फर्दर ऊपर की तरफ मूवमेंट होगा, अदरवाइज नीचे की तरफ गिरावट होने का चांस है, ठीक है। बाकी दोस्तों जो कुछ भी अपडेट आएगा मैं आपको देता जाऊंगा। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, कोई भी डाउट से कमेंट करके क्लियर कीजिए। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।